हालो फ्रेंग्स वेलकम तो माई चानल और अभी बच रहे हैं शाम के साथे चार और यह ब्लॉग में अभी स्टार्ट कर रहे हूं बैसिकली है कि मेडिसिन लेकिम आपको नींद अच्छे आप लोग रेस्ट करो बड़ में को नींदी नहीं आ रही है। मेडिसिन लेने के बाद भी बाद नींद के अदर बेचानी सी ओर यह बाडी के अंदर तो आज हमने लइन्ज किया है नहीं न मैंने न पापा ने, क्योंकि इडली बनाई थी और सुभा विकु के लिए normal सबजी रोटी बना के विकु को मैंने पैक कर दी थी, तो भी मैंने बरतन नहीं करें, सोच रहूं कि कि किसी को बुला लू है के लिए, क्योंकि ना धंडे पानी में हाथ डाल गूरे हूं त तो आज मैंने cleaning भी नहीं करी, थोड़ा बहुत घर समय दिया था बागी, आज मैंने जारू कुछ बढ़तनाज यह सब नहीं किया, सिर्फ cooking करी है, बस oiling करी थी, head wash किया था अपना, ना ना थाज में को एक दो दिन से मैं नहीं नहा पारी थी, क्योंकि एक तो light का problem हो रहा था, दूसरा कि शावर में भी कुछ problem हो रहा था, पर अच्छ मैंने सोच लिए कि आज नाम भी थोड़ा सा अच्छा feel होगा, पर नाने के बाद में को सांस लेने में रिक्तारी है, बता नहीं क्या है, अब रॉक्टर से पुछा है, टेस्ट के लिए तो उसमें बोला है कि एक दिन का और बेट करके देख लो, अगर आपको लगता है कि नहीं कि रॉक्टर को कह रहे कि कॉविट तो नहीं है, बिकास ऐसा कुछ उनको लगने र सिर्फ सर्दी ही इनको लग रहा है कि शाय तो मौसम बतल रहा है, और ठंडे पानी में में को जादा काम करना होता है, तो देखती हूँ अभी डॉक्टर से बात करूंगी शाम को फिर से, अगर वो बोलेंगे टैस्क राने के लिए तो एक बाटाइस दरूर करा लूँगी, और अभी मैं सोच रही हूँ, साड़ी चार बच्टा मुझे ठंड लग रही है, आज वैसे तो मैं में शाई की पहनते हूँ, अज मैंने तीम लेयर पहनी हुई है, मुझे मन कर रहा है किया गरम गरम चाय बना लो, तो मैं बनाती हूँ अपने लिए चाय, थोड़ी सी किच साफिंग बची हूई है या तो उसके साद रोटी मना लेती हूँ, या कुछ देखती हूँ अभी मैं बस बनाई दी थी और में कोहाना भी उठ गई तो उसको मैंने जोसकी इडली बच्ची भी थी उसको फ्राइ करके लोड़ा चाट मसला डाल के दिये, कौना हेलो बोल दो सबको आप क्या खा रहे हो? आप क्या खा रहे हो? गाइस ये भी सो गई ती नहाने के बाद, और मैंने अच्छी गैस पे सब कुछ रख दिया, और इसके बाद आप मैं सोच रही हूँ छे यार, चाए उबल क्यों नीरी देखा तो मैंने गैसी ओन नहीं करी थी हो जाता है कभी कभी ऐसा बढ़ा पेक आजसर है और आज तो धूप मैंने मैंने सर्द हो या कौना का सुर्द है कि चलो धूप में बैठ जाएंगे पड़ा धूप बिल्कुल भी नहीं आई आज इतना ज्यादा ठंडी-ठंडी हवा चल रही है और एक परसेंट भी आज दूप में आई है और आज पता नहीं कि वह सुबह से ही न लाइट बार-बार जारी आ रही है जारी आ रही है इसके वह जैसे वाइफाई का भी प्रॉब्लम हो रहा है तो चलो इधर मैंने कौना के लिए टीवी ओन तो कर रहा है बटा भी वाइफाई कनेक्ट नहीं हो रहा है वाइफाई एक बार रिस्टार्ट करती हूँ चाहे बनाती हूँ मिलती हूँ आपसे तो गाइज अगर आप थोड़े से नेगेटिव जा रहे हैं या अगर आप चाहते कि कोई पोजिटिव सेशन आप लोग जोइन करें तो मैं एक लिंक नीचे डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में डाल रही हूँ उसमें तीस दिन का कोर्स है और उसमें आपकी जो थोड़्ट है आपकी जो नेगेटिव थोड़्ट हैं उसको आप किस तरीके से पॉजिटिव करी के से काम कर सकते हैं और वो किस तरीके से आपकी हेल्थ को लेके आपके मितलब काफी सारे चेंजिज उसमें आ जाते हैं आपको तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसको लिंक डाल दूँगी एवरी मॉर्निंग छे बजे से लेके नो बजे तक के बीच में होती है ये आपके उपर आप साड़े छे बड़ी जोइन कीजिए साड़े साथ बड़ी जोइन कीजिए पर यह है कि अगर आप रेगुलर उस चीज़ को करेंगे न तो काफी सारी चेंजिज आपके अंदर आ जाएंगी मैंने भी मतलब मुझे राउंड तीस और चोथा दिन मिलको हुआ है जोइन की हुए और पहले मैंने पहले दिन बड़ा मुझे लगा कि यार जोइन करूं ना करूं पर जब जोइन किया और पूरी क्लास मैंने अटाइंड करी तो अगर आप चाहते हैं जोइन करना तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है वहाँ से जोइन कर सकते हैं और अब मेरी हिमत बिल्कुल भी नहीं है कि मैं डिनर बनाओ तो मैं सोच रहे हूं कि या तो दलिया या तो खिचुरी कुछ इस तरीके से फटाफट से कुछ कर लेती होगर हिमत होती है तो पर बेरतन मैं नहीं करूंगी क्योंकि पानी बहुत अंड है और मुझे ठंड वैसे भी लग रही है तो बिबस यह है और ना लाइफ थोड़ी सी नहीं काफी बोरिंग चल रही है कर दो तो गैस बर्तर हो चुके हैं साथ बच रहे और मैं फटाफट से मना रहे हो वेजिटेटल चो प्राइब कार्गे तरिया कि आपको दिखाती है यह देखो यह किचन में आचुकी है और अगर यह किचन में होती है तो मैं कुकिन के साथ सरफ इसे पर द्याद रहे सकती हूं यह देखो यह क्यामरा मेरी तरफ कर दो यह लो अब यह संदे को चोटी भी निवारी है ना ही बिंड लगा रही है ममा बाल कट कर दे आपके कट कर दो आपके बाल में कर दो कट हाँ यह इसका है स्टाइल है तो आपने केमरा में करब करा यह लीजिए तो गाइस अब तक आप इन से इनको देखे कि यह क्या करती है की चन में खड़े होती है अगर आज से खाना नंगाते हैं तो मुझे असे रखता है कि शायद उससे ना पेट नहीं बढ़ता एक जो गद के खाने की तसल्ली होती है ना वो पेट उसी से ही बढ़ता है वह पड़ा पड़ से तियार करती हूँ साथ बच्चु के और कोशिश करके भी तियार करके खा के जबाएं लेलू और जब इतको है इसको बोलूगी कि आप खालो और मैं तो जल्दी सो जाओं और यह बस सो जाए जल्दी आज क्या खा रहे हो आप ऐसे कैसे मम्मी कुछ भी बोलती है पानी पियों और इसे पानी बिल्कुल नहीं पीती है बहुत तंग करती है तो कि गाइस को आना बहुत ज़्यादा तंग कर रही है और मैं तो असको लेकी जाती हूं नीचे आओ जी वाली आगी चलो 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 कि किती बड़ी यह लोबी है यह इचले टावर्नेक्ट है इस फेले फ्लोर पर और यहां से यहां तक अम्होंसे इंस फ्लोर नीचे जाना हैं थे सक्ष्ट्रण फ्रेलिया इस जाना तो ससक इनदए फ्रेस पर चलते है चलो स्टेर्स पे हैं स्टेर्स पे चलने रेख़ो आश्कल के बच्चे चलो चलो आगई लिफ्ट यह आश्कल के बच्चे इस स्टेर्स पे निए चलना लेट्स गो इस में या पर आई थी अपनी प्रेंटे पास और उसने मुझे सप्राइज दिया आज है उनके हजबन का बर्ड़े तो यह देखो रोने अपने हजबन को सप्राइज देने के लिए यह डेकोरेशन की हुई है और आपको दिखाती हूं कोहाना मैनम जी यह देखो यह आते के स वाइट पास्ता की रेसिपी जल्दी आप लोगो के साथ भी शेयर करोंगी वाइट सोस पास्ता की रेसिपी आपको यह देखो कस बार राओ कर दो औरना लेको करे अचेब अचेगा है लेखो आछ भी उकलिया अटा पन्यार अग्यों तो दो फिक रीजिना डिम बड़रेशन की बड़रेशन की है यह भीम ढ़िस प्लाग मैं धोर आपको साथ की लेखो सूर है तो गाइज मैं आख चुके हूँ अपनी नेवर के यहां से और आते भी रस्ते में कजीब आ तो ही 10 फ्लोर पे जो कनेक्ट है ना फ्लोर वहां पे जो मैं जा रहे थी तो वोला गेट लॉक था बाहर से पर जब आ रहे थी तो पीछे से एक लड़का गया तो मुझे बड़ा मैं लिफ्ट से बाहर निकली वह दम से लिफ्ट में चला किया और इसके हाथ में कोई बॉटल थी पता नहीं क्या था और जो गेट था बन था जब मैं जा रहे थी लॉक था हमने अच्छी से मैंने नोटेज कहता कि कोहाना भाग रही थी और मैं देख भी थी किस लोर पे कि कि यारी क्या मतलब कुछ है क्या हाला कि अगर आवाज चिलना है तो काफी पूरी उपर नीचे तक टावर में आवाज जाएगी और मुझे काफी डर लग रहा था और साथ में कोहाना भी थी मेरी तो मुझे और ज़र दर लग रहा था तो आने फटा-फट से बस अपने घर आ गई हूं कि इस व्लोक में ही पर आइंड कर यूं मेरे चानल को सब्सक्राइब करना मत बूलिएगा अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा मिलती हूं आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए बाबाए